नूंह थाना क्षेत्र में चौदह वर्षीय लड़की के साथ छेड़खानी व मारपिटाई मामले में नूंह पुलिस ने किया मुकदमा दर्ज। आपको बता दें कि जांच अधिकारी रचमा देवी ने आज बताया कि नूंह थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक चौदह वर्षीय लड़की के साथ एक व्यक्ति ने छेड़खानी की और इतना ही नहीं, लड़की के मार पिटाई भी की। वहीं आपको बता दें कि लड़की के पिता ने नूंह पुलिस को शिकायत देकर कार्रवाई की मांग की है। वहीं इस मामले में नूंह पुलिस ने एक व्यक्ति के खिलाफ तीन सौ तिहत्तर, तीन सौ तेईस, तीन सौ चौवन बी व पोस्को एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। जांच शुरू कर दी गई है। फिलहाल आरोपी अभी फरार है, जिसकी नूंह पुलिस तलाश कर रही है। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट। विवाहिता से दहेज मांगने के आरोप में मोहम्मदपुर तेड़ गांव के ससुराल पक्ष के पांच लोगों के खिलाफ नूंह पुलिस ने किया मुकदमा दर्ज। आपको बता दें कि नूंह शहर की हिदायत कॉलोनी से एक विवाहिता ने अपने ही ससुराल पक्ष के पांच लोगों के खिलाफ दहेज की मांग का आरोप लगाया है। इतना ही नहीं, पीड़िता ने आरोप लगाए हैं कि मारने की धमकी देते हैं और दहेज के लिए प्रताड़ित करते हैं। ससुराल पक्ष से तंग आकर विवाहिता ने नूंह सिटी पुलिस को शिकायत दी है। वहीं जांच अधिकारी पुष्पा ने आज बताया है कि ससुराल पक्ष मोहम्मदपुर तेड़ गांव के पांच लोगों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है और आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट। नूंह लघु सचिवालय में हिंदी का शिक्षा शास्त्र का विमोचन नूंह उपायुक्त ने किया। आपको बता दें कि नूंह उपायुक्त शक्ति सिंह ने पुस्तक का विमोचन किया। आपको बता दें, राजकीय मॉडल संस्कृति स्कूल के प्रिंसिपल मुकेश कुमार शास्त्री द्वारा रचित पुस्तक हिंदी का शिक्षा शास्त्र का विमोचन उपायुक्त कैप्टन शक्ति सिंह ने किया है। नूंह उपायुक्त शक्ति सिंह ने कहा कि निश्चित रूप से इस पुस्तक का लाभ पाठकों को अवश्य मिलेगा। इसमें हिंदी भाषा के बारे में जो जानकारी दी गई है वह महत्वपूर्ण है। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट। नूंह थाना क्षेत्र से सीआईए पुलिस ने गौ तस्करों से 27 गौधन व ट्रक को कब्जे में लिया, एक गौ तस्कर गिरफ्तार। आपको बता दें कि नूंह सीआईए के मुताबिक गौ तस्करों के चुंगल से गाड़ी truck number NL zero one N चौबीस चौंतीस में मुंह पैरों को रस्सियों से बांधकर भरे हुए 27 गोधनों को मुक्त कराने में सीआईए पुलिस ने सफलता हासिल की है तथा मौके से एक गौ तस्कर को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए आरोपी ट्रक की पहचान हरीश पहचान रईस उर्फ बहादुर पुत्र नजीर उर्फ नजीर शाह निवासी गांव हुसैनपुर के रूप में हुई है तथा एक गौ तस्कर गांव की आबादी का फायदा उठाकर भागने में कामयाब हुआ। पुलिस ने दोनों आरोपियों के खिलाफ संबंधित धाराओं में थाना सदर नूंह में मुकदमा दर्ज करके मौके से बरामद हुए सभी गोधन व गाड़ी ट्रक उपरोक्त को कब्जे में लिया। बरामद हुए सभी गोधनों को पुलिस ने सुरक्षित गौशाला में भिजवा दिया है। गिरफ्तारशुदा आरोपी रईस उर्फ बहादुर उपरोक्त से मुकदमे के संबंध में गहनता से पूछताछ की जा रही है। आरोपी रईस उर्फ बहादुर उपरोक्त को आज नियम अनुसार अदालत में पेश किया जाएगा। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट। कंवरसिका गांव से 20 वर्षीय लड़की लापता, रोजका में पुलिस ने किया मुकदमा दर्ज। आपको बता दें कि कंवरसिका गांव से लापता हुई 20 वर्षीय लड़की के पिता ने रोजका में पुलिस को शिकायत दी है कि उसकी 20 वर्षीय पुत्री कंवरसिका गांव से गत 2 सितंबर से लापता हुई है। उन्होंने अपनी पुत्री को रिश्तेदारी से लेकर अड़ोस पड़ोस के गांव में भी तलाश किया, लेकिन नहीं मिली। वहीं उन्होंने रोजका में पुलिस को शिकायत देकर लड़की की खोजबीन करने की मांग की है। वहीं इस मामले में आज कमल जांच अधिकारी ने बताया है कि लड़की के पिता की शिकायत पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और लड़की की तलाश की जा रही है। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट। नूंह शहर में अलग अलग स्थानों से दो मोटरसाइकिल चोरी, पुलिस ने अज्ञात चोरों के खिलाफ किया मुकदमा दर्ज। आपको बता दें कि पहला मामला Malik petrol pump ward number तीन से अज्ञात चोर ने पंद्रह हजार रुपये की कीमत की एक मोटरसाइकिल को चोरी कर लिया। शिकायतकर्ता वसीम अकरम ने नूंह पुलिस को शिकायत देकर कार्रवाई की मांग की है। तो वहीं दूसरी घटना यासीन में डिग्री कॉलेज के सामने एक अज्ञात चोर ने बाइक चोरी की घटना को अंजाम दिया है। पीड़ित मोहम्मद साहिल ने नूंह पुलिस को शिकायत देकर बताया कि किसी अज्ञात व्यक्ति ने मेरी पंद्रह हजार रुपये की कीमत को बाइक को चोरी कर लिया। वहीं आपको बता दें कि आज बाइक चोरी की घटनाओं में जांच कर रहे अधिकारी नसीम और राजवीर ने बताया है कि दोनों ही चोरी घटनाओं के मामले में अज्ञात चोरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और अज्ञात चोरों की तलाश शुरू कर दी है। नूंह जिले की आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को तीन महीने से नहीं मिला वेतन, विभाग को दिया तीन दिन का अल्टीमेटम। आपको बता दें कि आंगनवाड़ी यूनियन की खंड प्रधान जमसीदा ने आज पत्रकार को जानकारी देते हुए बताया कि पिछले तीन महीने से आंगनवाड़ी वर्करों, हेल्परों को मेहनताना नहीं मिला है।
छह महीने से सीडीपीओ का पद खाली पड़ा हुआ है। यूनियन की कोषाध्यक्ष कविता ने बताया कि तीन दिन का वक्त निदेशक मैडम ने मांगा है, यदि मांग पूरी नहीं हुई तो बड़ा प्रदर्शन होगा। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट।
हमारी जो सैलरी है तीन महीने से नहीं आई है, चौथा महीना चल रहा है और हमारी कुछ वर्कर, आधी से ज़्यादा वर्कर ऐसी हैं जी जो इसी सैलरी पर आश्रित हैं और हमें सैलरी की बहुत सख्त ज़रूरत है। हमारे साथ मतलब जुल्म हो रहा है और हमें अपनी सैलरी चाहते हैं, तब तक हम यहीं बैठेंगे तब तक हमारी सैलरी नहीं डल जाती है जी।
सर मेरा नाम कविता है, मैं आंगनवाड़ी वर्कर हूँ और मैं ब्लॉक कैशियर हूँ। हम हड़ताल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारी तीन महीने से सैलरी नहीं मिली है और सारी वर्करें बहुत परेशान हैं, एक दूसरे से उधार ले लेके अपना काम चला रही हैं और ना ही हमारा फ्लेक्सी फंड डला है और ना ही हमारे ड्रेस के पैसे आए।
सैयद समाज प्रधान साहुन के नेतृत्व में मरोड़ा गाँव से जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई। आपको बता दें कि सैयद समाज के प्रधान साहुन ने आज पत्रकार को जानकारी देते हुए बताया कि सैयद समाज के लोगों को जागरूक करने के लिए एक अभियान शुरू किया गया है। उन्होंने कहा कि हमारा समाज काफ़ी पिछड़ा हुआ है, उन्हें शिक्षा, स्वास्थ्य इत्यादि में आगे लाने के लिए लोगों को जागरूक किया जा रहा है। इस मौके पर मरोड़ा गांव से इसकी शुरुआत की गई, तो वहीं मरोड़ा गांव में पहुंचने पर समाज के लोगों ने उन्हें फूल मालाएं और पगड़ी बांधकर सम्मानित किया। इस मौके पर कायम शाह प्रदेश अध्यक्ष युवा शाह अलवी एसोसिएशन फिरोज अली, कप्तान यूएस जिला पार्षद मौलाना जमशेद अली भी गणमान्य लोग मौजूद रहे। नूंह कांग्रेस विधायक आफ्ताब अहमद ने जिला करावल नगर कांग्रेसी नेताओं व कार्यकर्ताओं की बैठक ली। आपको बता दें कि नूंह कांग्रेस विधायक आफ्ताब अहमद के मीडिया सलाहकार शमीम खान रहनिया ने आज पत्रकार को जानकारी देते हुए बताया कि नूंह कांग्रेस विधायक आफ्ताब अहमद जिला करावल नगर कांग्रेसी नेताओं व कार्यकर्ताओं की बैठक ली है। उन्होंने कहा कि हर वर्ग के हित कांग्रेस पार्टी में सुरक्षित है, चाहे बीजेपी सरकार की बात करें या आम आदमी पार्टी की सरकार की बात करें। आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि बीते सालों में राजधानी को बर्बाद कर दिया है। सात साल से बीजेपी आम आदमी पार्टी एक दूसरे को दिल्ली की बर्बादी का जिम्मेदार बताते रहे हैं। वहीं नूंह विधायक आफ्ताब अहमद ने कहा कि कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने के लिए कार्यकर्ताओं की बैठक ली गई।
नूंह बघेल चौपाल पर गर्भवती महिलाओं और किशोरियों को अनीमिया के बारे में जागरूक किया गया। आपको बता दें कि महिला एवं बाल विकास अधिकारी सबिता मलिक ने आज बताया कि इस माह में गर्भवती महिलाओं और किशोरियों को अनीमिया व इससे होने वाली कमियों के बारे में अवगत कराया गया है। साथ ही उन्हें पौष्टिक आहार के बारे में जानकारी दी गई है। आपको बता दें कि वहीं नूंह एडीसी सुबीता ढाका ने बताया कि सितंबर माह को पोषण माह के रूप में मनाया जा रहा है। उन्होंने बताया कि हर वर्ष महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा सितंबर माह को पोषण माह के रूप में मनाया जाता है। आपको बता दें कि आंगनबाड़ी केंद्रों में ही हरी पत्तेदार सब्जियाँ व फल उगाए जा रहे हैं, जिससे कि बच्चों को स्वच्छ व पौष्टिक आहार उपलब्ध करवाया जा सके। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट। नूंह वर्टिकल पद्धति पर बागवानी विभाग मेवात के किसानों को दे रहा है 50 प्रतिशत अनुदान। आपको बता दें कि जिला बागवानी अधिकारी दीन मोहम्मद ने आज पत्रकार को जानकारी देते हुए बताया कि बागवानी विभाग द्वारा उन्नत तरीके से सब्जियों के उत्पादन लेने के लिए शुरू की गई वर्टिकल पद्धति किसानों के लिए वरदान बन रही है, जिसके तहत सब्जियाँ उगाने में किसानों को न केवल बागवानी विभाग की ओर से 50 प्रतिशत सब्सिडी दी जा रही है, वहीं इस पद्धति से खेतों कर खेती करने पर किसान दो तीन गुना उत्पादन भी कर सकते हैं। जिला नूंह में वर्टिकल पद्धति से बयासी एकड़ जमीन पर सब्जी उगाने का लक्ष्य रखा गया है। जिला बागवानी अधिकारी डॉक्टर दीन मोहम्मद ने बताया कि जिले के गाँव नसीराबास, अहमदबास, नांगल, मुबारकपुर, हसनपुर, सोहना, नंगली आदि गाँवों में 50 एकड़ में घिया तोरई उगाने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इसमें किसानों को इकतीस हजार दो सौ पचास रुपये प्रति एकड़ सब्सिडी दी जा रही है। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट। मेवात में फसल अवशेष प्रबंधन योजना के अंतर्गत कृषि यंत्रों पर आवेदन आमंत्रित, सात सितंबर अंतिम तिथि। आपको बता दें कि कृषि एवं किसान कल्याण विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर महावीर सिंह ने बताया है कि नूंह जिले में किसानों के लिए फसल अवशेष प्रबंधन 2021-22 स्कीम के अंतर्गत अनुदान देने के लिए विभिन्न कृषि यंत्रों पर आवेदन स्वीकार किए जा रहे हैं। इच्छुक किसान इस योजना का लाभ लेने के लिए विभागीय पोर्टल पर 7 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट।
नूंह जिले के सत्तावन हजार से अधिक बुजुर्गों के लिए वृद्धावस्था सम्मान भत्ता पेंशन बन रही सहारा। आपको बता दें कि नूंह उपायुक्त शक्ति सिंह ने आज पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया कि राज्य सरकार द्वारा प्रदेश के बुजुर्गों को सम्मान देने के लिए वृद्धावस्था सम्मान भत्ता पेंशन योजना लागू की गई है। ये योजना बुजुर्गों को न केवल सम्मान दे रही है बल्कि आर्थिक रूप से भी सफल बनाने का काम कर रही है। नूंह जिले में इस योजना का सत्तावन हजार दो सौ तिरपन बुजुर्गों को सहजता से लाभ दिया जा रहा है। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट।